नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज हम एटग्रेडअभ्यासपुस्तिका का Lesson_10 a kind boy solve करेंगे। उसको सॉल्व करने के लिए हमको English रीडर का ये लेसन पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यदि हमें ये समझ में नहीं आएगा तो हम उस लेसन को सॉल्व नहीं कर सकते एट ग्रेड में जो दिया हुआ है। ये मैं सारा पढ़ा चुकी हूँ, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, पहले उसको आप देख लीजिएगा, उसके बाद ये एट ग्रेड से ये लेसन सॉल्व करिएगा। आइए शुरू करते हैं। Lesson_10 a kind boy, एक दयालु लड़का। Very short answer type questions. Answer the question from 1 3 in one word. प्रश्न क्रमांक 1 से 3 के उत्तर एक शब्द में देने हैं। क्वेश्चन है, what was the boy doing? लड़का क्या कर रहा था? तो होमवर्क कर रहा था। Who did the boy feel sorry for? किसके लिए बच्चे को दुख हुआ? The boy felt sorry for the beggar. लड़के को भिखारी के लिए दुख हुआ। Find the adjective in the following sentence and write. The beggar was poor. इस सेंटेंस में आपको एडवर्ब देखना है। विशेषता क्या है? भिखारी कैसा है? गरीब है, तो उसकी विशेषता हो गई गरीब, poor. Short answer type questions. Answer the question from 4 6 in one sentence. प्रश्न क्रमांक 4 से 6 का एक वाक्य में उत्तर दें। Why was the boy not eating his breakfast? लड़का अपना नाश्ता क्यों नहीं करता था? The boy was not eating his breakfast. लड़का अपना नाश्ता नहीं करता था because he was giving his breakfast to the beggar, क्योंकि वह अपना नाश्ता एक भिखारी को दे रहा था। Is it right to share the food with the poor and hungry people? क्या यह सही है गरीब और भूखे लोगों को भोजन देना? As the boy did in lesson why? जैसा कि इस लड़के ने इस पाठ में किया है, क्यों? यस, हाँ, क्योंकि is it glorious to help every person, दूसरों की प्रत्येक व्यक्ति की सहायता करना अच्छा होता है। Question number 6, rewrite the following sentence using capital letter and question mark. Where did the boy keep his breakfast?
तो ये डब्ल्यू कैपिटल हो जाएगा क्योंकि किसी भी सेंटेंस की शुरुआत होती है हमेशा कैपिटल लेटर से करनी चाहिए। Where did the boy keep his breakfast, ये जो सेंटेंस इसमें प्रश्न पूछा जा रहा है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। Long answer type question, answer the following questions in five six sentence. प्रश्न के उत्तर पाँच से छः वाक्य में देना है। Write five sentences about igloos. Igloos के बारे में पांच वाक्य लिखने हैं। The Eskimos live in houses called igloos. जिन घरों में इकिमोस रहते हैं उन्हें इंग्लूस कहा जाता है। An Eskimo makes his bed of hard snow. एक एस्किमो अपना जो उसके सोने के लिए बेड होता है उसको बर्फ से बनाते हैं। He uses skins of animals for sheets and covers. Sheet और कवर के लिए वे जानवरों की खाल का इस्तेमाल करते हैं या चमड़ी का इस्तेमाल करते हैं। An igloo is made of large square pieces of ice. एक जो इंग्लू होता है वो बड़े चौकोर बर्फ के पीसों का बना हुआ होता है। An Eskimo can build an igloo in one hour. एक एस्किमो इंग्लू को एक घंटे में बना ले बना सकते हैं। इस तरह से ये इंग्लूज के बारे में पांच सेंटेंस हो चुके हैं। Assessment six, answer in one word. एक शब्द में उत्तर देना है। Rearrange the letters to make a meaningful word. एक अर्थपूर्ण शब्द बनाने के लिए ये जो दिया हुआ है आर के F B E S A T A से क्या बनाना है? ब्रेकफास्ट। क्या बन जाएगा? ब्रेकफास्ट। इसको अगर अरेंज करेंगे तो ब्रेकफास्ट बन जाएगा। Short answer type questions, answer in one sentence. एक वाक्य में उत्तर देना है। Please give me something to eat. कृपया मुझे कुछ खाने के लिए दीजिए। Who is said, ऐसा किसने कहा? The beggar said, भिखारी ने कहा। Please give me something to eat, कृपया मुझे कुछ खाने को दीजिए। Tina has written a letter to his aunt. Tina ने अपनी आंटी को एक पत्र लिखा। Tina lives at twenty four Noor Bazaar Indore. Tina चौबीस नूर बाजार इंदौर में रहती है। She wants to thank her aunt for sending her a lovely dress. वह अपनी आंटी को एक अच्छी पोशाक भेजने के लिए शुक्रिया कहना चाहती है। Write a letter, choose the word from the box.
बॉक्स में दिए हुए शब्दों का उपयोग करके एक पत्र लिखना है। Thank, well, like, exams, beautiful, uncle, fine, studying, Chinu. Tina कैसे लिखती है देखिए। 24 नूर बाजार इंदौर, डियर आंट। 24 नूर बाजार इंदौर, प्यारी चाची। I am quite well, मैं बहुत अच्छी हूँ। एंड और आशा करती हूँ, hope the same for you, और आप भी अच्छी होंगी। Thank you for such a beautiful gift, इस सुंदर उपहार के लिए आपका धन्यवाद। I really like it very much, मुझे यह वास्तव में बहुत पसंद आया। My exams are near, मेरे, मेरी परीक्षाएं पास हैं। I am studying hard, मैं बहुत मेहनत से पढ़ रही हूँ। रेस्ट इज़ फाइन, आराम अच्छा होता है। Convey my regard to uncle and love to Chinu. Yours lovingly, your name. इस तरह से ये लेसन कंप्लीट हुआ। ये आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.